हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class six book RS Aggarwal question 6 से स्टार्ट करेंगे। स्टूडेंट्स, ये एक्सरसाइज 21A की सेकंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। Question 6, find the perimeter of a square each of whose side measures. अब स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमने जो स्क्वायर का Perimeter निकालना है। अब स्क्वायर का Perimeter क्या होता है? स्क्वायर क्या होता है? जिसकी सभी साइड्स जो है इक्वल होती है, ठीक है। अब Perimeter मैंने आपको कहा था, था ये सारा इसका जो ये जो साइड्स होती है ना, इनका सबका मेजरमेंट करना है। तो जैसे इसका Part-1 में 3.8 दिया हुआ है, 3.8, 3.8, 3.8। तो अब ये हमने क्या करना है, इन सभी साइड्स का इनको ऐड करना है। जैसे 3.8 में ये वाला 3.8 ऐड करेंगे, फिर ये ऐड करेंगे, ये ऐड करेंगे। तो ये कितनी साइड्स हैं, 4 है। तो हमने क्या कर देना है, अ, 3.8 से मल्टीप्लाई कर देना है। तो इसका फार्मूला क्या बन गया, 4 मल्टीप्लाई साइड। तो, अ, Perimeter ऑफ स्क्वायर का फार्मूला क्या होता है, 4 मल्टीप्लाई साइड। तो Part-1 है, जो साइड है वो दी हुई है 3.8 सेंटीमीटर और हमने निकालना है Perimeter of square, of a square. तो Perimeter होता है 4 मल्टीप्लाई साइड, तो 4 मल्टीप्लाई 3.8 सेंटीमीटर। तो 3.8 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर एट ज़ा thirty two, two three carry, four three twelve plus three fifteen. यहाँ पर डेसिमल के बाद 1 डिजिट है, तो हम पीछे से 1 डिजिट छोड़कर डेसिमल लगाएंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, 15.2 सेंटीमीटर। तो Perimeter ऑफ अ स्क्वायर कितना आ गया, 15.2 सेंटीमीटर। अब Part-2 हमारे पास दी हुई है, जो साइड है वो कितनी दी है, 4.6 मीटर। अब ये मीटर दी हुई है, ठीक है ना। तो Perimeter ऑफ अ स्क्वायर कितना होता है, 4 इंटू साइड। तो यहाँ पर क्या है, 4 मल्टीप्लाई 4.6 मीटर, ठीक है ना। तो फोर, फोर पॉइंट सिक्स को 4 से मल्टीप्लाई किया, फोर सिक्स ज़ा twenty four, four two carry, four four sixteen plus two eighteen, one digit छोड़ के लगाएंगे तो 18.4 मीटर हमारा इसका आंसर आ गया। तो Perimeter ऑफ स्क्वायर कितना आया, 18.4 मीटर। अब हम निकालेंगे Part-3। Part-3 है हमारे पास, जो साइड है वो कितनी दी हुई है, 2 मीटर 5 डेसीमीटर। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम डेसीमीटर को कन्वर्ट करेंगे। तो इसको कैसे करेंगे, तो आपको यूनिट याद होगा। सबसे पहले क्या होता है, मिलीमीटर, फिर centimetre, decimetre, metre, decametre, hectometre and kilometre, ठीक है। इनका जो डिफरेंस होता है वो 10 10 का होता है। अब हमने अगर हम छोटे से बड़े में कन्वर्ट करेंगे तो क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, और जब डिवाइड बड़े से छोटे में कन्वर्ट करना है तो मल्टीप्लाई करेंगे। अब डेसीमीटर को हमने मीटर में कन्वर्ट करना है, बड़े से छोटे में करना है, ऊपर से नीचे की तरफ करना है, तो हम डिवाइड करेंगे तो इनका डिफरेंस कितना है, टेन है, तो क्या करेंगे फाइव अपॉन टेन, तो इसका कितना आ जाएगा पॉइंट फाइव मीटर। तो हमारे पास कितना आ गया two metre and point five metre. अब टू मीटर में पॉइंट फाइव को ऐड कर देंगे, जैसे two point zero point five, तो कितना आ जाएगा टू पॉइंट फाइव मीटर। तो इसका जो साइड की क्या मीटर में कन्वर्ट करके क्या आ गया टू पॉइंट फाइव मीटर। अब perimeter of side of a square, sorry square का है ना, कितना है four into side, four multiply two point five metre. अब ट्वेंटी फाइव को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा हंड्रेड आ जाएगा। यहाँ डेसिमल के बाद वन डिजिट है तो वन डिजिट छोड़ के डेसिमल लगाया तो कितना आ जाएगा टेन मीटर। तो पार्ट थ्री का जो हमारा आंसर कितना आ गया टेन मीटर। स्टूडेंट Question 7 करेंगे अब हम। The cost of putting a fence around a square field. ये है हमारे पास स्क्वायर फील्ड, इसकी जो कॉस्ट है, इसकी क्या है, ये जो टोटल कॉस्ट है फोर फोर एट ज़ीरो है और इसकी कितनी है जो थर्टी फाइव पर मीटर है। Find the length of each side of the field. तो हमने इसकी जो ये साइड को निकालना है। अब स्टूडेंट्स आपको Perimeter दिया हुआ है, ठीक है ना। अब कॉस्ट ऑफ ये फेंस कैसे निकालते हैं, इसका जो है जितने भी ये Perimeter है इसको मल्टीप्लाई करके, ठीक है ना, four multiply side perimeter use करके, तो जो आएगा उसको थर्टी फाइव पर मीटर सेंटीमीटर मीटर था तो Perimeter से मल्टीप्लाई करके ये हमारी जो टोटल कॉस्ट आई है, ठीक है ना। तो अब हमारे पास क्या दिया हुआ है, कौन ये जो फेंस की कॉस्ट है, तो हम इजीली जो है Perimeter को निकालेंगे। तो सबसे पहले हम लिखेंगे total cost of, total cost of fence around a square field, around a square field कितनी दी हुई है, रुपीज़ डबल फोर एट ज़ीरो। अब cost of fence per square metre, यहाँ पर क्या पर मीटर कितनी दी हुई है, रुपीज़ थर्टी फाइव, ठीक है। अब हम Perimeter निकालेंगे। Perimeter, perimeter, perimeter P E R I M E T E R, perimeter of a square क्या होगा, हमने फोर फोर एट ज़ीरो को थर्टी फाइव से डिवाइड कर देना है। अब ये किस पे जाएगा, फाइव के टेबल में चला जाएगा, फाइव सेवन से थर्टी फाइव, फाइव एट ज़ा फोर्टी, रिमाइंडर फोर फोर्टी एट, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव एट में से फोर्टी फाइव लेस किया थ्री, रिमाइंडर जो थर्टी, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। अब ये किस टेबल पे चल जाएगा, सेवन के टेबल में कट जाएगा, सेवन वन ज़ा सेवन, रिमाइंडर है नाइनटीन, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन, नाइनटीन में से फोर्टीन माइनस किया एट, हाँ तो ये सेवन के टेबल में कट जाएगा, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा सेवन, रिमाइंडर वन नाइनटीन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, नाइनटीन में से फोर्टीन को लेस किया, रिमाइंडर बचा फाइव, फिफ्टी सिक्स, तो सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स। तो हमारे पास कितना आ गया Perimeter, one hundred twenty eight metre आ गया, ठीक है ना। अब देखो मीटर कहाँ से लिया है, क्योंकि यहाँ पर हमें पता चल गया जो, जो, जो फेंस की जो कॉस्ट है थर्टी रुपीज़ थर्टी फाइव पर मीटर है, इसलिए यहाँ पर हमने मीटर को लिख दिया। अब हमने लेंथ निकालनी है, तो यहाँ पर हमारे पास कितना आ गया, Perimeter ऑफ स्क्वायर क्या होता है, Perimeter ऑफ अ स्क्वायर उसको कैसे निकालते हैं, फोर मल्टीप्लाई साइड। अब हमने साइड निकालनी है तो Perimeter हमारे पास आ गया वन हंड्रेड ट्वेंटी एट, तो फोर मल्टीप्लाई साइड। अब हम क्या करेंगे, साइड निकालनी है तो ट्वेंटी वन ट्वेंटी एट को फोर से डिवाइड कर देंगे, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर टू ज़ा एट, तो साइड हमारे पास कितनी आ गई, थर्टी टू मीटर। अब हमने स्क्वायर की यहाँ पर ऑल साइड्स इक्वल होती है, तो हम आंसर में लिख सकते हैं side equal to thirty two metre. देखो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि find the length of each side of the field, each side निकालनी है हमने, तो साइड थर्टी टू मीटर है, तो हम लिखेंगे hence all sides of a square is equal to each side of a square. ठीक है, इस तरह स्टूडेंट्स आपने Question 7 को सॉल्व करना है। स्टूडेंट्स अब Question 8 करेंगे। Question 8 है each side of a square, square field measure twenty one metre. Question 8, ठीक है ना। Each side of a square, uh, field measure 21 meter, side 21 meter है। Adjacent to this field there is a rectangular field having its sides in the ratio four is to three. ठीक है, if the perimeter of the both the fields are equal, find the dimensions of the rectangular field. अब स्टूडेंट्स यहाँ पर हमारे पास तो साइड दी हुई है, ये स्क्वायर की साइड दी हुई है 21 मीटर की, 21 मीटर, ठीक है। अब वो कह रहे हैं कि adjacent to this field there is a rectangular field, rectangular field भी है जिसकी जो साइड है वो फोर इज टू थ्री की रेशियो में है, ठीक है ना। अब वो कह रहे हैं if the perimeter of the both fields are equal, मतलब अगर हमारे पास जो स्क्वायर का जो Perimeter है वो ही रेक्टेंगुलर फील्ड का Perimeter है, इक्वल है, तो find the dimension of the rectangular field. हमने रेक्टेंगुलर फील्ड के, अ, डायमेंशन निकालना है। तो अब हमारे पास क्या है, साइड दी हुई है, तो हमारे पास स्क्वायर का Perimeter आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, अ, side of a square field कितना है, 21 मीटर। तो Perimeter ऑफ स्क्वायर कितना आ जाएगा, 4 into side, 4 into 21 metre, तो कितना आ जाएगा, 84 मीटर। तो Perimeter ऑफ स्क्वायर कितना आ गया, 84 मीटर। तो हम यहाँ पर लिखेंगे एज पर क्वेश्चन, क्वेश्चन के according, as per question perimeter of both fields are equal, perimeter of both field are equal. ठीक है, अब हम क्या करते हैं, रेक्टेंगुलर का निकालना है, तो पहले हम साइड्स को जो है इसको फोर एक्स मान लें। आपको पता है जब रेशियो के फॉर्म में है तो उनको हमने, अ, इसको सपोज करना है, ये फोर एक्स है और थ्री एक्स है। तो यहाँ पर लिखेंगे let the length of rectangular field, अब हमने यहाँ पर रेक्टेंगुलर फील्ड लिखना है, कितना आ गया four x and the breadth B R E A D T H of rectangular field is three x. ठीक है, अब Perimeter इक्वल है तो हम यहाँ पर लिखेंगे, अ, perimeter of, perimeter of a rectangular field क्या होता है, ठीक है ना, तो two L plus B, rectangular का इसका जो Perimeter कितना आ गया, 84 आ गया, और लेंथ कितनी है four x plus three x, eighty four equal to तो कितना आ गया seven two seven seven x कितना आ जाएगा eighty four equal to fourteen x, x की वैल्यू निकालेंगे तो एट्टी फोर अपॉन फोर्टीन। अब ये, अ, डायरेक्ट भी कट जाएगा, फोर्टीन सिक्स एट्टी फोर, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई 6 मीटर। अब हम डायमेंशन निकालेंगे, लेंथ कितनी थी ऑफ रेक्टेंगुलर फील्ड कितनी थी फोर एक्स, फोर एक्स मतलब कि four into six equal to twenty four metre, और breadth of a rectangular field कितनी थी three x, three into six eighteen metre. तो यहाँ पर लिखेंगे हम आंसर में, अ, यहाँ पर क्या है, dimension of rectangular field, dimension of rectangular fields are, या तो 24 मीटर और 18 मीटर भी लिख सकते हैं, 24 मीटर एंड 18 मीटर, या आर, अ, यहाँ पर ले-, लेंथ ब्रैकेट में लेंथ लिख दो और यहाँ पर आप ब्रेथ भी लिख सकते हो। तो स्टूडेंट्स इस तरह आपने question 8 को सॉल्व करना है।
Question 9 है फाइंड द Perimeter ऑफ, जो Part-1 है ट्रायंगल का हमने Perimeter निकालना है। इन्होंने साइड दी हुई है, जो sides of triangle, sides of, uh, triangle क्या दी हुई है, आर 7.8 सेंटीमीटर, 6.5 सेंटीमीटर एंड 5.9 सेंटीमीटर। अब स्टूडेंट्स ट्रायंगल क्या होता है, ठीक है ना, अब इसका Perimeter कैसे निकालेंगे। अब Perimeter में क्या होता है, हमने सारी जो साइड्स है उनको हमने ऐड करना है, ठीक है ना। तो इससे यहाँ पर क्या आ जाएगा, सम ऑफ ऑल साइड्स। तो यहाँ पर लिखेंगे Perimeter ऑफ ट्रायंगल, ट्रायंगल क्या हो गया, सम ऑफ ऑल साइड्स, ठीक है। तो क्या करेंगे, 7.8 प्लस 6.5 प्लस 5.9 हम ऐड करेंगे, 9 प्लस 5 14, 14 प्लस 8 22, 2 2 कैरी, तो कैरी को हम ऐड कर देंगे पहले 7, 7 प्लस 6 13 और 13 प्लस 7 20, तो 20 आ गया। अब यहाँ पर हमने डेसिमल लगा दिया तो इसका कितना आ गया, 20.2 सेंटीमीटर। तो इस तरह हमने Perimeter ऑफ ट्रायंगल को निकालना है। स्टूडेंट्स Part-2 क्या है, an equilateral triangle of side 9.54 centimetre. Student कुछ नहीं है, बस ट्रायंगल क्या है ऐसे होता है, तो ये भी 9.4 है, ये भी 9.4 है, ये भी 9.4 है, तो हम बस हम ऐड करेंगे। तो साइड दी हुई है, side of equilateral triangle, equilateral triangle कितनी दी हुई है, 9.4 सेंटीमीटर। इक्विलेटरल का मतलब होता है जिसकी सारी साइड्स इक्वल होती हैं, ठीक है ना। तो Perimeter ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या आ जाएगा, तो 94 को हम क्या करेंगे, 3 साइड्स हैं, ठीक है ना, ट्रायंगल में 3 साइड्स हैं तो 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे, या आप 9.4 प्लस 9.4 प्लस 9.4 भी लिख सकते हैं। तो Perimeter ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल तो क्या आ जाएगा, 3 साइड्स हैं, 3 इंटू 9.4 सेंटीमीटर, तो मल्टीप्लाई किया कितना आ जाएगा हमारे पास, 3 फोर ज़ा ट्वेल्व, टू वन कैरी, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन प्लस वन ट्वेंटी एट, डेसिमल लगाया पॉइंट, तो कितना आ जाएगा इक्विलेटरल ट्रायंगल का 28.2 सेंटीमीटर। अब स्टूडेंट्स Part-3 है, Part-3 में क्या है कि an isosceles triangle with equal sides 8.5 centimetre each and the third side 7 centimetre. अब स्टूडेंट्स इक्वल जो, अ, आइसोसेलेस ट्रायंगल्स में क्या होता है, जो टू साइड्स हैं वो इक्वल होती हैं, तो बस हमने कुछ नहीं करना है, हमने क्या करना है 8.5। अब ये जो सा-, एक साइड हमारे पास 8.5 है, ठीक है ना, जैसे ये इस इक्वल साइड है, ये 8.5 है, ये भी 8.5 है और एक जो साइड है 7 सेंटीमीटर है, तो हमने इनको ऐड कर देना है। जब भी हमने Perimeter निकालना है तो हमने क्या है, जो भी, अ, गिवन होता है ना उनको हमने ऐड करना होता है। तो यहाँ पर लिखेंगे, अ, Two equal sides, two equal sides of isosceles triangle is 8.5 metre each, ठीक है ना। तो थर्ड साइड क्या है of isosceles triangle is 7 centimetre. अब Perimeter of isosceles triangle is 8.5 plus 8.5 plus 7, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम इनको ऐड कर लेते हैं। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर 8.5, देखो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना, तो आपने जैसे 7 है तो 7 के, 7 के आगे डेसिमल नहीं है, तो इसको हम कैसे लिखेंगे 7.0। हमने इक्वलेटर इक्वल कर दिया हमने। अब इनको ऐड कर देंगे 0 1 कैरी, 8 प्लस 8 16 प्लस 1 17, 17 प्लस 7 24, तो हमारे पास कितना आ गया 24.0। किस में दिया हुआ है, सेंटीमीटर में दिया हुआ है, तो यहाँ पर सेंटीमीटर लिखना है हमने। ये 8.5 सेंटीमीटर ईच लिखा है यहाँ पर। तो इस तरह जो आइसोसेलेस ट्रायंगल का जो Perimeter कितना आ गया 24 सेंटीमीटर। स्टूडेंट Question 10 भी क्या है, find the perimeter of a regular pentagon of side 8 centimetre और 2 में ऑक्टागन और डेकागन। अब student pentagon means 5 sides, octagon means 8 sides और डेकागन मीन्स 10 साइड्स। तो हमने Perimeter निकालना है, तो हमने क्या करना है, जैसे पेंटागन है तो 5 को 8 से मल्टीप्लाई कर देना है, और ऑक्टागन में 8 को जो साइड दी है उससे मल्टीप्लाई कर देना है, और डेकागन में 10 को 3.6 से मल्टीप्लाई कर देना है। तो Part-1 करते हैं, तो यहाँ पर लिखते हैं साइड ऑफ पेंटागन, पेंटागन कितना होता है 8 सेंटीमीटर। तो पेंटागन मीन्स 5, मतलब कि ऐसे बनेगा हमारे पास 1 2 3, यहाँ पर 4, ये 5, ये पेंटागन बन गया हमारे पास 1 2 3 4 5, जो हर साइड जो क्या है 8 8 सेंटीमीटर है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे Perimeter ऑफ पेंटागन, पेंटागन कितना हो गया 5 इंटू साइड, मतलब कि 5 इंटू 8 40 सेंटीमीटर, ठीक है। इस तरह हमने ऑक्टागन भी ऐसे करना है, ऑक्टागन में 8, ऑक्टागन मीन्स 8 साइड्स है, ठीक है। तो Part-2 साइड ऑफ ऑक्टागन कितना हो गया 4.5 सेंटीमीटर। तो Perimeter ऑफ ऑक्टागन क्या हो गया 8 मल्टीप्लाई 4.5, Perimeter ऑफ ऑक्टागन तो कितना होता है? एट इंटू साइड, तो एट इंटू फोर पॉइंट फाइव, तो कितना आ जाएगा? Eight five forty, zero four carry, eight four thirty two plus four thirty six, thirty six point zero, thirty six centimetre आ गया। जीरो लिखने की जरूरत नहीं है, आप थर्टी सिक्स सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं। इस तरह अब रेगुलर डेकागन ऑफ साइड, अब डेकागन मीन्स टेन साइड्स हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे side of decagon, D A C A G O N, कितनी दी हुई है? थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर ही है, हाँ सेंटीमीटर, यूनिट का ध्यान रखना है आपने। तो perimeter of decagon equal to ten into side, ten into three point six, तो कितना आ जाएगा? थ्री सिक्सटी, डेसिमल लगाया तो ज़ीरो, तो इसका भी थर्टी सिक्स सेंटीमीटर आ गया। स्टूडेंट्स इस तरह आपने ये Question 10 को सॉल्व करना है। स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या है, पिक्चर बनी हुई है, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर इसका हमने Part-1 में निकालना है, तो Question 11, तो Perimeter कैसे निकालते हैं Part-1 का, तो इसमें क्या दी हुई है, जैसे, अ, Perimeter इसका, अ, निकालना है तो twenty seven centimetre, thirty five centimetre, forty five centimetre, thirty five, हम क्या करें इनको ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले हम लिखेंगे साइड कितनी है, side of a given figure, given figure कितनी दी हुई है, twenty seven centimetre, thirty five centimetre, forty five centimetre and thirty five centimetre. तो Perimeter में क्या करेंगे, Perimeter कैसे निकालेंगे, वो for given figure twenty seven plus thirty five plus forty five plus thirty five, ठीक है। अब इनको ऐड कर देते हैं, five, five plus five ten plus five fifteen, fifteen और seven twenty two, two two carry हो गया हमारे पास। तो यहाँ पर थ्री में टू को पहले कैरी को ऐड करते हैं, five plus four nine, nine plus three कितना आ जाएगा, twelve plus two fourteen, fourteen आ गया, तो कितना आ जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी टू सेंटीमीटर। तो इसका जो Perimeter कितना आ जाएगा हमारे पास वन हंड्रेड फोर्टी टू सेंटीमीटर। अब इसमें जो Part-2 में है सेम हम ऐसे लिखेंगे, तो यहाँ पर क्या है एक स्क्वायर बनाया हुआ है, तो इसमें लिखेंगे side, side of a given figure कितनी दी हुई है, एटीन सेंटीमीटर, एटीन सेंटीमीटर ईच, ठीक है ना। तो इसका Perimeter कैसे निकालेंगे, Perimeter of a given figure, तो एटीन सेंटीमीटर ईच दिए हुए है, तो फोर मल्टीप्लाई एटीन, तो कितना आ जाएगा हमारे पास, अ, फोर एट ज़ा थर्टी टू, टू थ्री कैरी, फोर वन ज़ा फोर प्लस थ्री सेवेंटी टू सेंटीमीटर, ठीक है स्टूडेंट्स। अब Part-3, अब यहाँ पर क्या दिया हुआ है, अब देखो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमें ये इसका Perimeter निकालना है, एक एरो दिया हुआ है, ठीक है ना। तो एरो का Perimeter निकालना है, तो हमने सारी जो ये साइड्स को क्या कर देना है, ऐड कर देना है। तो यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर सीधा आप ये भी लिख सकते हो Perimeter of a Perimeter of arrow. क्या करेंगे, सीधा हम क्या लिखेंगे पहले एट सेंटीमीटर प्लस इतना से इतना सिक्सटीन सेंटीमीटर। देखो आप इनको आप ए बी सी डी भी लिख सकते हैं कि ए बी इतना है, सी डी लिखना है, या आप इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हो। ये आ गया हमारे पास एटी में सिक्सटीन सेंटीमीटर। अब ये कितना है फोर सेंटीमीटर प्लस ये कितना आ जाएगा twelve centimetre plus twelve centimetre, और ये हमारे पास आ गया फोर सेंटीमीटर, ठीक है। अब ये वाला लेंगे सिक्सटीन सेंटीमीटर, ठीक है। इस तरह हमने अब इनको हम ऐड कर लेंगे। ये एट सेंटीमीटर हमने यहाँ तक लेना है सिक्सटीन सेंटीमीटर तक। अब इनको हमने ऐड किया तो कितना आ जाएगा, ये इसको हम लिख लेते हैं जैसे एट है, ठीक है ना, sixteen four twelve twelve four sixteen, ठीक है ना, ताकि कन्फ्यूज़न ना हो। तो हम करते हैं eight plus six fourteen plus four eighteen, twenty, twenty two, twenty six, six, thirty two, two three carry three four five six seven. तो हमारे पास कितना आ गया सेवेंटी टू सेंटीमीटर। तो एरो का जो Perimeter क्या निकल गया सेवेंटी टू सेंटीमीटर। स्टूडेंट्स इसके साथ ही हमने exercise 21A class six book RS Aggarwal के सभी क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। आई होप आपको हर क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। स्टूडेंट्स मैं आपको बताना चाहती हूँ कि क्लास सेवन के सभी चैप्टर की वीडियो जो है ऑलरेडी अपलोड हो गई है इस चैनल पे, तो अगर आप क्लास सेवन के या किसी को रिक्वायरमेंट है तो यहाँ से वीडियो देख सकते हैं। स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Next video में हम एक्सरसाइज ट्वेंटी वन बी को सॉल्व करेंगे।